हेलो एवरीवन, आप देख रहे हैं the sketcher art and technology.
दोस्तों, बहुत लोगों ने gmail यूज़ किया ही होगा। जब भी हम किसी को भी मेल भेजते हैं तो वो मैसेज या मेल किसी को भी तुरंत प्राप्त हो जाता है। लेकिन अगर हम बात करें कि हमें अपने मेल मोबाइल ऐप से अगर आप चाहते हैं किसी को शेड्यूल्ड मैसेज भेजना, लाइक हम किसी डेट पर किसी पर्टिकुलर टाइम पर आप उस मेल को उस टाइम पर भेजना चाहते हैं, तब आप अपने gmail में शेड्यूल कर सकते हैं उस मेल को। तो इसे कैसे करना है अपने मोबाइल से gmail app के थ्रू, वो हम सीखेंगे। तो चलिए देखते हैं इसे कैसे करना है। इसके लिए सबसे पहले आप अपने gmail वाले ऐप में चले जाइए। ये आपका gmail open हो चुका है। अब आपको किसी पर्सन को मेल करना है, तो मेल करने के लिए आप इस प्लस वाली साइन में चले जाइए। उसके बाद आप यहाँ पे टू में उस पर्सन का मेल आईडी लिख लीजिए, सब्जेक्ट में लिख लीजिए इम्पॉर्टेंट। उसके बाद please find in the attachment मैंने लिख दिया है ये कंपोज मेल में। उसके बाद मैं इस वाले एरो पर अगर क्लिक करती हूँ तो मेरा मैसेज जो भी है वो तुरंत में ही उसको मेल हो जाएगा सामने वाले पर्सन को। लेकिन मैं चाहती हूँ कि ये पर्टिकुलर डेट पर जाए, तो मैं यहाँ पे यहाँ 3 डॉट्स आप देख रहे होंगे, उस पर जैसे ही क्लिक करती हूँ तो यहाँ पे फर्स्ट ऑप्शन दिया गया है शेड्यूल्ड सेंड, उस पर मैं क्लिक करूँगी। उसके बाद यहाँ पे आप देख रहे हैं यहाँ पे ऑप्शन दिए गए हैं tomorrow morning, tomorrow afternoon, Monday morning, ये 3 टाइम दिए हैं। इसके अलावा आप पिक डेट एंड टाइम भी कर सकते हैं, यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं डायरेक्टली, और टाइम भी सेलेक्ट कर सकते हैं आप डायरेक्टली। तो फ़िलहाल मैं इस डेट को सेलेक्ट कर लेती हूँ, टुमारो मॉर्निंग। तो आप देख सकते हैं नीचे में दिया गया है send schedule for tomorrow 8। Okay, तो ये जो है कल 8 बजे मॉर्निंग में ये मैसेज जो है आप इम्पोर्टेंट फाइल आप सेंड कर रहे हैं उस डेट पर चला जाएगा। लेकिन कभी कभार ऐसा होता है कि आपको वो जो शेड्यूल है वो चेंज करना है, तो ऐसे टाइम पे आप यहाँ पे 3 लाइन देख रहे हैं, यहाँ पे इस पर क्लिक कर लीजिए। उसके बाद आप देख रहे होंगे यहाँ पे शेड्यूल्ड दिया गया है, उस पर आप क्लिक करिए। उसके बाद ये पहली बार जाइए, उसके बाद यहाँ पे कैंसल सेंड कर दीजिए। तो आप फिर से इसमें क्लिक करिए।
उसके बाद इसको फिर से शेड्यूल कर दीजिए और पिक एंड डेट के बाद आप यहाँ से जो भी डेट सेलेक्ट करना चाहते हैं, सपोज 2 मई, तो फिर उसके बाद आप टाइमिंग यहाँ से 8 o'clock को अगर सेंड करना चाहते हैं, मॉर्निंग 8 AM को, तो ओके जैसी करेंगे और शेड्यूल सेंड में जाएंगे तो आपका जो ये मेल है वो उस टाइम पर उस डेट पर सेंड हो जाएगा। तो इस प्रकार से जो है आप कैंसिल भी कर सकते हैं और रीशेड्यूल भी कर सकते हैं अपने मेल को। तो आप देख सकते हैं मैंने gmail में किस प्रकार से अपने मेल को शेड्यूल किया। आप भी इसे करके देख सकते हैं, ये बहुत ही इजी है। तो बस आज के लिए इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और हमें सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.